भारत को रूस से S-400 Air Defense System की तीसरी स्क्वाडरन मिल गई है इस स्क्वाडरन को पाकिस्तान के मोर्चे पर ऐसी जगह तैनात किया जाएगा जिससे की पंजाब और राजस्थान पर होने वाले किसी भी तरह के हवाई हमले को रोका जा सके रूस से S-400 की पहली स्क्वाडरन दिसंबर 2021 में और दूसी स्क्वाडरन अपरेल 2022 में भारत आई थी भारती वाईसिना ने अपने पहली S-400 स्क्वाडरन को पठान कोट के पास तैनात किया है जिससे की लद्दाख, इमानचल और उत्राखन में होने वाले किसी भी हवाई हमले को रोका जा सके जबकि दूसरे S-400 स्क्वाडरन को उत्तरपूर में सिल्गुडी कोरिलोर की सुरक्षा के लिए तैनात किया गया है भारत को अपनी हवाई सुरक्षा बेहत जरूरत थी क्योंकि भारत को पाकिस्तान और चीन दोनों तरफ से ही हवाई हमले का खत्रा है S-400 के सामिल हो जाने से भारत की हवाई सुरक्षा बेहत मजबूत हो जाएगी ऐसी और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें धन्यवाद